Hello my phenomenal warriors, how are you? My dear friend, क्या आपने कभी ऐसा देखा है कि कुछ लोग weight loss करते हैं और कुछ समय के बाद वो वापस वेट गेन कर चुके होते हैं? ऐसा ही बहुत सारे लॉटरी अचीवर्स के साथ भी होता है। उनको जब अचानक से पैसा मिल जाता है तो अगले तीन सालों के अंदर ज़्यादातर लोग उस पोजीशन पे पहुंच चुके होते हैं जिस पोजीशन में वो लॉटरी जीतने से पहले थे। ये काम इसके रिवर्स भी काम करता है। जो लोग बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं, जो अपनी मेहनत से अमीर बने होते हैं, अगर किसी वजह से उनका पैसा ख़त्म हो जाए, वो अपने पैसे को खो दें, तो वापस तीन से चार सालों के अंदर वो अपनी अमीरी वाली पोजीशन में पहुंच चुके होते हैं। माय डियर फ्रेंड, ऐसा क्यों होता है? क्यों एक व्यक्ति एक कामयाबी को हासिल करने के बाद अपनी पुरानी पोजीशन पर वापस आ जाता है? क्या आप जानते हैं इसके पीछे कंप्लीट साइंस काम करता है? अगर वो साइंस के बारे में जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है और आप कैसे इस पैटर्न को ब्रेक कर सकते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए and please press the notification button. My dear friend, I am Anurag Gera और मैं एक हाई परफॉर्मेंस कोच हूं और मैं हेल्प करता हूं डायरेक्ट सेलर्स, नेटवर्क मार्केटर्स और स्मॉल बिजनेस ऑनर्स की in maximising their sales potential by helping them improve their mindset skills, sales skills and productivity skills. My dear friend, आपने कभी किसी एसी को काम करते देखा है? हम एसी के अंदर एक टेम्परेचर सेट कर देते हैं, मान लीजिए 25 डिग्री। जब तक उस कमरे का टेम्परेचर 25 डिग्री पर होता है वो एसी बंद रहता है। जैसे ही 25 डिग्री से 26 डिग्री या 27 डिग्री पे जाता है, उसके अंदर लगा थर्मोस्टेट उस कमरे के टेम्परेचर को चेक करके वापस से ऑन हो जाता है और वापस उस टेम्परेचर को 25 डिग्री पे मेंटेन कर देता है। माय डियर फ्रेंड, थर्मोस्टेट की प्रोसेस हमारी बॉडी में भी होती है। क्या आप जानते हैं अगर हम किसी पोजीशन में बहुत लंबे समय तक रह जाएं तो हमारी बॉडी उसको हमारी नॉर्मल कंडीशन मान लेती है। और जैसे ही हम मेहनत करके किसी प्रोसेस के जरिए चलकर या अचानक से उस पोजीशन से चेंज होकर किसी नेक्स्ट पोजीशन में चले जाते हैं तो हमारी बॉडी वहां पे अनकंफर्टेबल फील करती है, वहां पे स्ट्रेस्ड आउट फील करती है और वो वापस अपनी नॉर्मल कंडीशन में आने के लिए मेहनत करना स्टार्ट कर देती है। आपको इस बात को समझाने के लिए मैं इस रबर बैंड का एग्जाम्पल लेना चाहता हूं। ये रबर बैंड जो है ये इसकी नॉर्मल पोजीशन है। इस नॉर्मल पोजीशन के अंदर अगर मैं इस रबर बैंड को एक्सपैंड करूंगा, इसको खींचूंगा, तो यह खींची हुई पोजीशन है, ये इसकी स्ट्रेस्ड आउट पोजीशन है माय डियर फ्रेंड। मैं जब तक इसको ऐसे खींच के रखूंगा तब तक ये ऐसे रहेगा, जैसे ही इसको छोड़ूंगा ये वापस अपनी पोजीशन में पहुंच जाएगा। एग्जैक्टली यही प्रोसेस हमारी बॉडी के अंदर होती है माय डियर फ्रेंड। जब तक मैं काम करके या किसी वजह से उस पोजीशन में रहता हूं तब तक तो ठीक, उसे प्रोग्रेस पोजीशन बोला जाता है। जब तक मैं लगातार एफर्ट्स करके प्रोग्रेस पोजीशन में रहता हूं तब तक तो ठीक, मगर जैसे ही मैं अपने गोल को अचीव करके उस प्रोसेस को छोड़ता हूं, लीनियंट हो जाता हूं, तो मेरी बॉडी का थर्मोस्टेट मुझे वापस पुरानी पोजीशन में लाने को वे काम करना शुरू हो जाता है, क्योंकि वो उस पुरानी पोजीशन के हिसाब से ट्यून्ड है, वो उसको नॉर्मल कंडीशन मानता है, वो वहाँ पे कंफर्टेबल है और बहुत से केस में वो उससे भी बुरी पोजीशन में ले जाता है ताकि मैं दोबारा से मेहनत ही ना करूं। अगर करूं तो उस पोजीशन पे आके रुक जाऊं जहां पे मैं पहले था। अगर आप इस प्रोसेस को ब्रेक करना चाहते हैं माय डियर फ्रेंड, तो आपको प्रोग्रेस, प्रोग्रेस पीरियड के बाद मेंटेनेंस पीरियड को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेंटेनेंस पीरियड है कि जिसने टाइम पे आपने गोल अचीव कर लिया है उसके बाद भी आप उस प्रोसेस को करते रहे, उस मेहनत को करते रहें, ताकि आपकी वो न्यू पोजीशन आपकी नॉर्मल पोजीशन बन जाए। मेंटेनेंस पीरियड लगभग उतना ही समय होता है जितना समय आपको अपनी पुरानी पोजीशन से न्यू पोजीशन तक पहुंचने में लगा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने 10 किलो weight loss किया है और उस weight loss को करने के लिए आपको 4 महीने लगे हैं, तो आपको अगले 4 महीने सेम लेवल ऑफ एफर्ट्स के साथ कंटिन्यू रखने होंगे अगर आप चाहते हैं कि नया वेट आपका नॉर्मल वेट बन जाए, वो आपकी नॉर्मल कंडीशन बन जाए, तो आपको मेंटेनेंस जोन में जाना पड़ेगा। माय डियर फ्रेंड, हमारी बॉडी को चेंज से गुजारने के लिए पहले हमारे को उसको जर्क देना होता है। जब वो नॉर्मल पोजीशन पे होती है वहाँ से हम जर्क देते हैं, देन उसे हम प्रोग्रेस पोजीशन में लेके आते हैं और उसके बाद हम आपको मेंटेनेंस पोजीशन में उसको रखना होता है। आई होप इस वीडियो ने आपको ज़रूर हेल्प किया होगा। अगर हेल्प किया है तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अब मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। Till then stay safe, stay blessed, bye, take care.